Hello viewers, welcome again my new video. तो यहाँ पर आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ कि सूर्य देव का जो राशि परिवर्तन हो रहा जा रहा है सोलह दिसंबर से लेकर चौदह जनवरी तक, तो वो किन राशियों के लिए क्या क्या प्रभाव लेकर आने वाले हैं, तो मैं उसी के बारे में आप लोगों से बात करूँगी। उससे पहले प्लीज़ आप मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए और मुझे सपोर्ट कीजिए। तो यहाँ पर सबसे पहले हम लोग मेष राशि के बारे में बात करते हैं कि मेष राशि में जो सूर्य का परिवर्तन होने जा रहा है वो कैसा रहेगा। तो यहाँ पर जो सूर्य का परिवर्तन होने जा रहा है मेष राशि वालों के लिए, तो वो अपनी धनु राशि में जो है गोचर करेंगे सूर्यदेव। तो धनु राशि जो है मेष राशि वालों के नाइन्थ चार्ट में नाइन्थ नंबर पर आती है। तो नाइन्थ हाउस में वो गोचर करने वाले हैं सूर्यदेव मेष राशि वालों के लिए। तो नाइन्थ हाउस जो है वो एक भाग्य का स्थान होता है, तो जो सूर्यदेव वहाँ बैठेंगे तो किस्मत को चमकाएँगे ही चमकाएँगे आपकी। तो मेष राशि वाले के लिए कोई ना कोई अच्छी गुड न्यूज़ मिल सकती है उनको, उनका जो भी एजुकेशन से रिलेटेड कोई एग्ज़ाम है या कोई किसी भी तरह का कोई कार्य है तो उसमें उनको सफलता मिलनी निश्चित ही है, क्योंकि सूर्यदेव जब भाग्य स्थान में बैठेंगे तो वो बहुत भाग्य को सपोर्ट करने वाले हैं। तो आपके कोई भी जो कार्य नहीं अब तक बन रहे थे, हो सकता है वो बनने शुरू हो जाए इस मंथ में या बन जाए। और जो भी आपका कोई रिश्ते से रिलेटेड कोई बात चल रही हो, हो सकता है उसमें भी हाँ हो जाए। और इसके साथ ही आपका कोई भी, चाहे वो प्रॉपर्टी से रिलेटेड कार्य हो या किसी भी तरह से कोई कार्य हो, तो उसमें आपके भाग्य को सपोर्ट करने वाले हैं, भाग्य को ऊंचा उठाने का ही कार्य करेंगे इस वक्त जो सूर्यदेव आपके भाग्य स्थान में बैठकर। तो आपके लिए तो ये जो गोचर है सूर्यदेव का लाभकारी रहने वाला है बहुत ज़्यादा, जो आपके जो जीवन से विघ्न बाधाएँ दूर करेंगे, आपकी जीवन में सफलता लाएंगे। तो मेष राशि वालों के लिए सूर्य का ये गोचर जो है 16 दिसंबर से 14 जनवरी तक बहुत ही शुभ फलदायी रह सकता है। उनके कभी काफ़ी कार्य जो नहीं हो रहे थे तो इस टाइम में वो होने के समय हैं, चांसेस हैं। तो ये उनके लिए एक अच्छा साइन हो सकता है, उनके लिए बहुत ही लाभकारी रह सकता है सूर्य का राशि परिवर्तन मेष राशि वालों के लिए। तो इसके साथ ही अब हम बात करते हैं कि वृष राशि वालों के, यानी टॉरस, टॉरस राशि वालों के लिए ये सूर्य का गोचर उनके एट्थ हाउस में आने वाला है, तो ये कैसा रहेगा उनके लिए, ठीक है। तो वैसे अभी वो धनु राशि में है और उनका एट्थ हाउस में पड़ती है टॉरस वृष राशि वालों की, तो उनके लिए थोड़ा सा समस्याएं दिक्कतें हो सकती हैं, क्योंकि सूर्यदेव है और अष्टम भाव में आपको मालूम ही है कि कोई भी ग्रह इतना शुभकारी फलदायक नहीं होता है, तो उसके लिए हमें थोड़ा जैसा कि कुछ बीमारियाँ भी रह सकती है, सर दर्द से रिलेटेड रह सकती हैं, आँखों से रिलेटेड रह सकती हैं, जिनका कि सूर्य अष्टम भाव में आया वृष राशि वालों के लिए। और साथ ही उनके जो कार्य में है कोई रुकावटें आ सकती हैं, किसी से लड़ाई झगड़ा हो सकता है, कोई वाद विवाद हो सकता है, कुछ दिक्कतें परेशानी आ सकती है। अगर कोई भी कार्य कर रहे हो तो वो इतनी आसानी से नहीं होने वाला उनका कार्य, थोड़ा बहुत उसमें रुकावटें आएंगी ही आएंगी। तो जो वृष राशि वाले हैं उनके लिए ये जो गोचर है सूर्यदेव का, थोड़ा सा कठिनाई भरा रह सकता है ये मंथ। तो उसमें उनको थोड़ा बहुत सोच समझ कर चलना चाहिए, संभल कर चलना चाहिए। हर कार्य को बिना सोचे समझे ना करें, किसी के वाद विवाद में ना फंसें। और साथ ही जो है सूर्य का मंत्र ओम स सूर्याय नमः, बहुत ही आसान सा, आप ये भी कर सकते हैं। सूर्य को अर्घ्य जरूर दें इस मंथ में, तो जो कि वृष राशि वाले हैं, टोरस राशि वाले हैं, क्योंकि सूर्य देव आपको काफ़ी दिक्कतों से बचाएंगे अगर आप सूर्य के रिलेटेड कोई भी उपाय करते हैं, सूर्य को अर्घ्य देते हैं तो तो आप सूर्य को अर्घ्य जरूर दें हो सके तो तो आपके लिए थोड़ा बहुत दिक्कतें परेशानी कम हो सकती हैं। तो ये था मेष और वृष राशि वालों के लिए, एरिस और टॉरस राशि वालों के लिए सूर्य का गोचर जो कि कैसा रहने वाला है। तो नेक्स्ट हम राशियों के बारे में भी बात करेंगे। तो प्लीज़ आप मेरे चैनल को लाइक शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट कीजिए और मुझे सपोर्ट कीजिए ताकि मैं और आपके लिए ऐसे ही वीडियो बनाती रहूँ। Thank you.